तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग दबाव समूहों के बारे में पढ़ेंगे, बेसिकली Pressure Groups। तो समूहों को प्रतिनिधि सरकार के नए युग के बच्चे के रूप में माना जाता है। ये उभरते हुए औद्योगिक समाज के तेजी से जटिल विभाजनों और दरारों को स्पष्ट करने के लिए अस्तित्व में आए। उन्नीस सौ, सॉरी, अठारह सौ तीस के दशक में संयुक्त राज्य अमेरिका का दौरा करने के बाद अलेक्स डी टॉकविले ने बताया कि जिसे उन्होंने एसोसिएशन कहा था वह पहले से ही कार्रवाई का एक शक्तिशाली साधन बन गया था। जिसे उन्होंने एसोसिएशन कहा था वह पहले से ही कार्यवाही का एक शक्तिशाली साधन बन गया था, पावरफुल इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्शन बन गया था। तो अलेक्स डी टॉकविले के बारे में पढ़ते हैं थोड़ा सा। तो ये फ्रांसीसी राजनीतिक, राजनीतिक सिद्धांतकार और इतिहासकार अलेक्स डी टॉकविले ने फ्रांस के, फ्रांस में 1830 की जुलाई के बाद तो क्रांति हुई थी। तो अठारह जुलाई 1830 की जुलाई क्रांति के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका की दंड प्रणाली पेनल सिस्टम का अध्ययन करने के लिए यूएसए का दौरा किया। इसके परिणाम स्वरूप उनकी पुस्तक डेमोक्रेसी इन अमेरिका 1835 से 40 के बीच में आती है, दो खंडों में अमेरिका प्रकाशित हुई। इसमें टॉकविले ने अवसर की समानता के साथ अमेरिकी लोकतंत्र की एक उभयलिंगी आलोचना एम्बिवेलेंट क्रिटिक की और बहुमत के अत्याचार टायरनी ऑफ मेजोरिटी के खिलाफ चेतावनी भी दी। और यहीं से जे एस मिल ने भी आगे चल के टायरनी ऑफ मेजोरिटी का कॉन्सेप्ट फिर दिया था और उस संदर्भ में बातें कही थी। तो टॉकविले का राजनीतिक करियर अठारह सौ उनचास में लुइस नेपोलियन के तख्तापलट से समाप्त हो गया था, जिससे वे अपना समय the old regime and the French revolution अठारह सौ छप्पन जैसी ऐतिहासिक पुस्तकों को लिखने में दे पाए। फिर उन्नीसवीं सदी के अंत तक बढ़ते व्यापार संघ आंदोलन के साथ साथ अधिकांश औद्योगिक समाजों में शक्तिशाली कृषि और व्यापारिक हितों का संचालन हुआ। 1960 के दशक के बाद से दबाव और विरोध की राजनीति में वह विस्फोट का उत्पाद समूह राजनीति यानी कलेक्टिव पॉलिटिक्स थी। संगठित समूहों और सामाजिक आंदोलनों के बढ़ते दबाव के कारण इन्हें लामबंदी और प्रतिनिधित्व के एजेंट के रूप में देखा जाता है। यूएसए में इन संगठित समूहों के लिए इंटरेस्ट ग्रुप शब्द का प्रयोग किया जाता है। यूएसए में इंटरेस्ट ग्रुप, जबकि ब्रिटेन में ये समूह केवल अपने सदस्यों के हितों को आगे बढ़ाते हैं या उनकी रक्षा करते हैं, इसलिए यूके में इन्हें Pressure Groups कहा जाता है। तो यूएसए में इन्हें इंटरेस्ट ग्रुप कहा जाता है, इंटरेस्ट ग्रुप, और यूके में इन्हें एक प्रकार से प्रेशर ग्रुप कहा जाता है। दबाव समूहों का अध्ययन 1960 के दशक से ज़्यादा होने लगा। दबाव समूहों को हित समूह, इंटरेस्ट ग्रुप, संगठित समूह, उत्प्रेरक गुट या गुट भी कहा जाता है।
फिर बहुलवादी दबाव समूह के स्थान पर केवल ग्रुप्स शब्द का प्रयोग करते हैं। तो बहुलवादी जो प्लूरलिस्ट थिंकर हैं, वो एक प्रकार से दबाव समूह के स्थान पर केवल समूह शब्द का प्रयोग करते हैं। ए ई फाइनर दबाव समूह को गुप्तनाम साम्राज्य, एनोनिमस एम्पायर तथा तीसरा सदन कहते हैं। कौन? A E Finer. D D McKean इसे इनविजिबल गवर्नमेंट, अदृश्य सरकार कहते हैं। एलन बॉल इसे प्रभावक गुट, इफेक्टिव ग्रुप कहते हैं। राडी गैर इन्हें गैर सरकारी संचार सूत्र कहते हैं, गैर सरकारी संचार सूत्र कहते हैं। थारस्टीन सेलिन व रिचर्ड लैम्बर्ट इन्हें गैर सरकारी शासन, अनऑफिशियल गवर्नमेंट कहते हैं। जेके गालब्रेथ इन्हें प्रतिसंतुलनकारी शक्ति, काउंटर वेलिंग पावर कहते हैं। कार्ल जे फेडरिक क्या कूड़ा ढोने वाले और क्या राजनीति विज्ञान के अध्येता सभी दबाव समूहों को हेय दृष्टि से देखते हैं। इन्हें ऐसी पार्श्विक शक्ति माना जाता है जो लोकतंत्र के आधारशिला को नष्ट करते हैं। हित समूह अपने हित पूर्ति के लिए संगठित लोग हैं। जब यह संगठन हित पूर्ति के लिए सरकार पर दबाव डालता है तो दबाव समूह अधिक संगठित एवं सक्रिय दबाव समूह को लॉबिंग कहते हैं। पीटर ऑडिगार्ड के अनुसार दबाव समूह ऐसे लोगों का औपचारिक संगठन है जिनके एक या अधिक स्वार्थ होते हैं तथा ये अपने इन्हीं स्वार्थों व हित पूर्ति के लिए सार्वजनिक नीति निर्माण व प्रशासनिक कार्यों को प्रभावित करने की कोशिश करते हैं। मेनकर आल्सन लोग हित समूहों में लोकहित के लिए शामिल होते हैं। लोक पीपल लोक लोग एक प्रकार से हित समूहों में लोक हित के लिए शामिल होते हैं। ग्रुप सिद्धांत तो इसके प्रतिपादक हैं आर्थर बेंटले, आर्थर बेंटले, और उन्होंने अपनी पुस्तक लिखी है द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट। ये अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ आठ में आती है। बेसिकली ये पुस्तक 1908 में आती है, the process of government, Arthur Bentley की पुस्तक है। इसी पुस्तक में सर्वप्रथम समूहों का आनुभविक यानी एम्पिरिकल अध्ययन किया गया है। बेंटले के बाद इसी विषय पर व्यवहारवादी ट्रूमैन, डी बी ट्रूमैन ने पुस्तक लिखी द गवर्नमेंटल प्रोसेस उन्नीस सौ इक्यावन में। दो पुस्तकें हैं, आर्थर बेंटले की द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट और ट्रूमैन की द गवर्नमेंटल प्रोसेस. समूहों का विस्तृत अध्ययन बी ओ की जूनियर ने अपनी पुस्तक political parties and pressure group उन्नीस सौ उनतालीस में किया। बी ओ की पुस्तक के क्या नाम है? Political parties and pressure group उन्नीस सौ उनतालीस में आती है। David Truman, B O K junior, Earl Latham विश्लेषण विश्लेषणात्मक बहुलवादी हैं ये। विश्लेषणात्मक बहुलवाद शब्द का प्रयोग रोलैंड यंग ने किया, रोलैंड यंग ने किया है। फिर लास्की, गियरकी, मेटलैंड, जे डी कोल, क्रेब ये बहुलवादी हैं। सिडनी बर्बा, ला पलम्बरा, एडवर्ड सील्स ये आधुनिक समूह सिद्धांतकार हैं। नव बहुलवादी तो रॉबर्ट डाल हैं, लिंडब्लाम हैं, जे के गालब्रेथ हैं। ये वाणिज्यिक संगठनों पर जोर देते हैं, वाणिज्यिक संगठनों पर जोर देते हैं। इन्होंने समूह का आनुभविक अध्ययन किया। समूह का अध्ययन करने वालों को नव व्यक्तिवादी भी कहा जाता है, जो समूह के माध्यम से व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा करते हैं। डेविड ईस्टन समूहों और समूहों और संगठनों की आंतरिक राजनीतिक व्यवस्था को पैरा पॉलिटिकल व्यवस्थाओं, पैरा पॉलिटिकल सिस्टम के रूप में परिभाषित करता है। तो डेविड ईस्टन और डेविड ईस्टन समूहों और संगठनों को, समूहों और संगठनों की आंतरिक राजनीतिक व्यवस्थाओं को, कोई समूह होगा या कोई संगठन होगा जिसके अंदर एक प्रकार से जो राजनीतिक व्यवस्थाएं होती हैं उन्हें पैरा पॉलिटिकल व्यवस्थाओं के रूप में परिभाषित करता है। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है या महत्वपूर्ण स्टेटमेंट है, इसको याद रखिएगा। आर्थर बेंटले ने समूह की कल्पना व्यक्तियों के समूह के रूप में नहीं, गतिविधि के समूह, group as a mass of activity के रूप में की है। फिर समूह या दबाव समूहों की विशेषता क्या होती है? तो इनकी सदस्यता ऐच्छिक होती है, फिर सर्व व्यापक प्रवृत्ति होती है इनकी, अनिश्चित कार्यकाल होता है, निश्चित स्वहित सिर्फ अपने सदस्यों के कल्याण पर ये जोर देते हैं, हित मुखरन करते हैं, प्रत्येक दबाव समूह का हित निश्चित होता है, चुनाव नहीं लड़ते हैं ये, हित पूर्ति हेतु सरकार की नीतियों को प्रभावित करते हैं, राजनीतिक दलों की वैचारिक एवं वित्तीय सहायता करते हैं। राजनीतिक दल और दबाव समूह में अंतर क्या है? तो आमंड बेसिकली दबाव समूह इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन का कार्य करते हैं, जबकि राजनीतिक दल इंटरेस्ट एग्रीगेशन का कार्य करते हैं। दबाव समूह हित मुखरन का काम करते हैं, जबकि राजनीतिक दल हित संयुक्तिकरण का कार्य करते हैं। तो दबाव समूह क्या करेंगे, एक प्रकार से आपके जो इंटरेस्ट हैं उनको आर्टिकुलेट करेंगे, उनको बताएंगे। जबकि जो राजनीतिक दल हैं, तो अब जैसे मान लो कोई आर्थिक संगठन है, कोई सामाजिक संगठन है, कोई धार्मिक संगठन है, सभी के अपने अपने हित होंगे। तो दबाव समूह क्या करेंगे, अपने अपने हित बताएंगे कि मेरा हित ये है, मेरा हित ये है, मेरा हित ये है। लेकिन जो राजनीतिक दल होंगे वो इंटरेस्ट एग्रीगेशन करेंगे, इन द सेंस कि विभिन्न जो संगठन हैं उनके हितों को एक प्रकार से एकत्रित करने का काम ये करते हैं। चार्ल्स बियर्ड जो चार्ल्स बियर्ड राजनीतिक दलों को भी हित के अभिकरण यानी एजेंसीज ऑफ इंटरेस्ट मानते हैं। दल पूर्ण राजनीतिक होते हैं जबकि गुट भीतर बाहर की भूमिका निभाते हैं। तो दल बेसिकली राजनीतिक होते हैं जबकि गुट भीतर बाहर की भूमिका निभाते हैं। समूहों की थ्योरी होती है रोटी खा भी लें और चबा भी लें। ये राजनीतिक दलों की तरह सीधे चुनाव में भाग नहीं लेते हैं, पर चुनावी चंदे, अपील, टिकट वितरण, प्रचार आदि के माध्यम से राजनीति में सक्रिय रहते हैं। व्यक्ति हितों के बहुलोक में रहता है, अतः वह कई दबाव समूहों का सदस्य होता है। व्यक्ति हितों के बहुलोक में रहता है तो एक व्यक्ति आरएसएस का भी सदस्य हो सकता है, एक व्यक्ति फिक्की का भी सदस्य हो सकता है। तो चूंकि व्यक्ति हितों के बहुलोक में रहता है इसलिए वह कई दबाव समूहों का सदस्य हो सकता है, जबकि राजनीतिक दल उसका केवल एक ही होता है। तो तो वो बीजेपी का रहेगा या कांग्रेस का रहेगा, लेकिन ग्रुप्स में वो विभिन्न ग्रुपों का हिस्सा हो सकता है। गुट औपचारिक एवं अनौपचारिक दोनों प्रकार के होते हैं, जबकि दल का संगठन औपचारिक होता है। गुटों का आकार और संख्या कम होता है, दलों की ज़्यादा होती है। दबाव समूह हित पूर्ति के लिए संवैधानिक एवं असंवैधानिक दोनों साधनों का प्रयोग करते हैं, जबकि दल केवल संवैधानिक साधनों का ही उपयोग करते हैं।
समूहों की प्रभाव क्षमता को घटाने, बढ़ाने यानी परिवर्तित करने वाले संसाधन या कार्यवाहियाँ। पहला है समूह व उसके लक्ष्यों के प्रति जनता की सहानुभूति। दूसरा, सदस्यता का आकार, ज़्यादा संख्या, ज़्यादा प्रभाव। वित्तीय संसाधन व संगठनात्मक क्षमताएँ, सरकार को बाधित करने की कार्यप्रणाली या तरीका। सरकारी मशीनरी से व्यक्तिगत या संस्थागत लिंक या संबंध। तो इस संबंध को अक्सर रिवॉल्विंग डोर द्वारा मजबूत किया जाता है, जिसके माध्यम से नौकरशाह सेवानिवृत्ति पर निजी व्यवसाय में अच्छी खासी तनख्वाह वाली नौकरियों में चले जाते हैं। तो इसे रिवॉल्विंग डोर कहा जाता है। तो ये कोई भी नौकरशाह जब अपनी एक प्रकार से रिटायरमेंट के बाद अच्छी खासी जो एक प्रकार से प्राइवेट नौकरी है उसमें चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि जब वो सरकार में थे या एक प्रकार से गवर्नमेंट का हिस्सा थे, तब उन्होंने जो दबाव समूह थे या एक प्रकार से जो व्यवसाय थे उनको एक प्रकार से कहीं ना कहीं सहायता दिया था उन्होंने, उनके हितों की बात की थी। जापान में यह प्रथा इतनी स्पष्ट रूप से स्थापित है कि इसे आमाकुदरी के नाम से जाना जाता है। इसका शाब्दिक अर्थ है स्वर्ग से उतरना, डिसेंट फ्रॉम हेवन, आमाकुदरी। राजनीतिक दलों से संबंध, तो हित समूह अक्सर राजनीतिक दलों के माध्यम से भी दबाव डालते हैं। यूके व ऑस्ट्रेलिया के लेबर पार्टियां इसी प्रकार का परिणाम है। समूहों द्वारा हित पूर्ति उपयोग में लिए जाने वाले चैनल, तो हित पूर्ति के लिए उपयोग में लिए जाने वाले चैनल कौन कौन से हैं समूहों द्वारा? तो नौकरशाही का उपयोग करते हैं, ये विधायिका में लॉबिंग करते हैं, न्यायपालिका या अदालतों का प्रयोग करते हैं, राजनीतिक दल में या तो राजनीतिक दल बना लेते हैं या तो उसका प्रयोग करते हैं, जनसंचार के साधन या मीडिया का उपयोग करते हैं और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का भी ये रूप ले लेते हैं। दबाव समूहों का वर्गीकरण, दबाव समूहों का वर्गीकरण, तो समूह कई प्रकार के होते हैं। पहले कम्युनल ग्रुप या सांप्रदायिक ग्रुप्स, तो जन्म आधारित सदस्यता होती है, परिवार, जाति, धर्म आदि से संबंधित समूह होते हैं। आयरलैंड, इटली व विकासशील देशों में इसका प्रभाव ज़्यादा होता है। कम्युनल ग्रुप्स थर्ड वर्ल्ड के कंट्रीज में ज़्यादा बनते हैं। आयरलैंड व इटली में भी ये दिखाया देखे जा सकते हैं। तो इंस्टीट्यूशनल ग्रुप्स, संस्थागत समूह, तो ये नौकरशाही, सेना आदि के समूह हैं। ये इनसाइडर ग्रुप होते हैं, यानी एक प्रकार से गवर्नमेंट के अंदर ये काम करते हैं। ये समूह सरकारी मशीनरी के हिस्से होते हैं। अधिनायकवादी शासन व्यवस्थाओं में ज़्यादा शक्तिशाली होते हैं। तो आइजनहावर का मिलिट्री इंडस्ट्रिया कॉम्प्लेक्स का विचार महत्वपूर्ण है। आइजनहावर का मिलिट्री इंडस्ट्रिया कॉम्प्लेक्स का विचार, सी राइट मिल का शक्ति या विजन, यानी कि पावर एलिट का जो कॉन्सेप्ट है, इसमें नेता प्लस सेना प्लस उद्योगपति का विचार है। Power elite, C Wright Mill power elite.
फिर एसोसिएशनल ग्रुप्स, तो औद्योगिक समाजों में ये ज़्यादा पाए जाते हैं। मजदूरों के, व्यवसायियों के, शिक्षकों, वकीलों, किसानों आदि के दबाव समूह इसी प्रकार के समूह कहलाते हैं। तो अनुभागीय समूह होते हैं, ये दो प्रकार के बेसिकली हो सकते हैं, अनुभागीय समूह यानी सेक्शनल ग्रुप, तो इन्हें प्रोटेक्शन या फंक्शनल ग्रुप भी कहा जाता है क्योंकि ये केवल अपने सदस्यों के हितों का प्रोटेक्शन या उसकी रक्षा करते हैं। सेक्शनल का तात्पर्य है कि ये समाज के किसी एक सेक्शन, फॉर एग्जांपल मजदूर, व्यवसायी, किसान, जाति, धर्म का प्रतिनिधित्व करते हैं। फिर ये एक प्रकार से दूसरे ये प्रमोशनल समूह हो सकते हैं, तो ये किसी एक समूह के लिए नहीं बल्कि सभी के कल्याण के लिए कार्य करते हैं। नागरिक अधिकारों की रक्षा के लिए बने संगठन, पर्यावरणीय संगठन, शांतिवादी संगठन। वैसे में सेक्शनल ग्रुप को प्राइवेट इंटरेस्ट ग्रुप तथा प्रपोशनल प्रमोशनल जो ग्रुप होते हैं उन्हें पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप कहा जाता है। तो वैसे में जो सेक्शनल ग्रुप होते हैं उनको प्राइवेट इंटरेस्ट ग्रुप और जो प्रमोशनल ग्रुप्स होते हैं उन्हें पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप कहा जाता है। अंदरूनी ग्रुप होते हैं, इनसाइडर ग्रुप्स भी होते हैं। तो ये सरकार को नियमित परामर्श देते हैं, नियमित संस्थागत पहुंच रहती है इनकी, जैसे व्यापार समूह हो गए, ट्रेड यूनियन हो गए, इनकी सरकार द्वारा उपेक्षा नहीं की जाती। आउटसाइडर ग्रुप सरकार से अनियमित परामर्श और ना के बराबर परामर्श देते हैं। ये सरकार तक औपचारिक पहुंच इनकी नहीं होती है या कम होती है। नीति प्रक्रिया पर अप्रत्यक्ष प्रभाव ये डालते हैं, प्रत्यक्ष तो नहीं पर अप्रत्यक्ष प्रभाव ये डाल पाते हैं। तो कम्युनल ग्रुप, सांप्रदायिक ग्रुपों के बारे में पढ़ते हैं। सांप्रदायिक समूह की मुख्य विशेषता यह है कि ये सामाजिक ताने बाने में अंतर्निहित होते हैं। इनकी सदस्यता भर्ती के बजाय जन्म पर आधारित होती है, जैसे परिवार, जनजाति, जातियाँ और जाति समूह। उदाहरण के लिए अफ्रीका में जाति, जनजाति या रिश्तेदारी संबंध समूहों की रुचियों का महत्वपूर्ण आधार होते हैं। संस्थागत समूह, इंस्टीट्यूशनल ग्रुप। संस्थागत समूह ऐसे समूह हैं जो सरकार की मशीनरी का हिस्सा हैं और उसी मशीनरी में और उसी और उसके माध्यम से प्रभाव डालने का प्रयास करते हैं। वे इस समूहों से इस प्रकार भिन्न हैं कि वे स्वायत्तता स्वतंत्रता का कोई उपाय नहीं करते हैं। नौकरशाही या सेना संस्थान समूहों का श्रेष्ठ उदाहरण है। अधिनायकवादी ये वास्तव सर्वाधिकारवादी राज्यों के मामलों में स्वायत्त समूहों और आंदोलनों को दबाना संस्थागत समूहों के बीच प्रतिद्वंद्विता, हित अभिव्यक्ति, इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन का प्रमुख रूप माना जाता है या प्रमुख रूप बन सकता है। ये समूह पारस्परिक हित समूहों के साथ गठजोड़ भी करते हैं। उदाहरण के लिए प्रसिद्ध मिलिट्री इंडस्ट्रिया कॉम्प्लेक्स यूएसए में है, जिसे एक प्रकार से आइजनहोवर भी बोलते हैं और सी right मिल भी बोलते हैं। सहयोगी या एसोसिएशनल ग्रुप। तो सहचार्य समूह वे होते हैं जो उन लोगों द्वारा बनाए जाते हैं जो साझा लेकिन सीमित लक्ष्यों को आगे बढ़ाने के लिए एक साथ आते हैं। इन्हें आमतौर पर औद्योगिक समाजों की एक विशिष्टता के रूप में देखा जाता है। ऐसे समूहों को सामान्यतः हित समूह कहा जाता है। इन्हें दो भागों में बांटा जा सकता है, सेक्शनल प्रमोशनल ग्रुप व इनसाइडर आउटसाइडर ग्रुप। तो सेक्शनल या प्रोटेक्टिव ग्रुप या अनुभागीय समूह को सुरक्षात्मक या कार्यात्मक समूह भी कहते हैं। तो अनुभागीय जो समूह होते हैं, सेक्शनल एक प्रकार से ग्रुप्स होते हैं, उन्हें प्रोटेक्टिव और फंक्शनल ग्रुप भी कहते हैं। ये आमतौर पर अपने सदस्य के हितों को बढ़ाने या उनकी रक्षा करने के लिए कार्य करते हैं। ट्रेड यूनियन, व्यापार निगम, व्यापार संघ, पेशेवर निकाय इसी समूह के उदाहरण होते हैं। ये समाज के एक वर्ग सेक्शन का प्रतिनिधित्व करते हैं, जैसे श्रमिक हो गया, नियोक्ता हो गया, व्यक्ति हो गया, सॉरी व्यापारी हो गया, शिक्षक हो गया, किसान हो गया आदि। ऐसे में अनुभागीय समूहों को आमतौर पर प्राइवेट इंटरेस्ट ग्रुप के रूप में जाना जाता है। इनका सरोकार अपने वर्गों की बेहतरी व कल्याण से होता है, समाज की बेहतरी से इनका कोई संबंध नहीं होता है। जो सेक्शनल Pressure Group होते हैं या सेक्शनल ग्रुप होते हैं उनका। दूसरा प्रमोशनल ग्रुप होते हैं, तो साझा मूल्यों, आदर्शों या सिद्धांतों को आगे बढ़ाने के लिए प्रचार समूहों की स्थापना की जाती है। इन्हें कारण या दृष्टिकोण समूह, काज और एटीट्यूड ग्रुप भी कहते हैं की स्थापना की जाती है। कॉज और एटीट्यूड ग्रुप, प्रमोशनल ग्रुप्स को। इनमें गर्भपात पर समर्थन पसंद, प्रो चॉइस और जीवन समर्थक लाभी, नागरिक स्वतंत्रता के पक्ष में अभियान या टीवी पर सेक्स और हिंसा के खिलाफ अभियान, पशु और प्रदूषण और पशु क्रूरता या पारंपरिक या धार्मिक मूल्यों की रक्षा के लिए विरोध शामिल है। ऐसे समूहों में संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रचार समूहों को पब्लिक इंटरेस्ट ग्रुप कहा जाता है। वे चयनात्मक लाभों की बजाय सामूहिकता को बढ़ावा देते हैं, यानी कलेक्टिविटी को बढ़ावा देते हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में शामिल होने पर इन समूहों को अक्सर एनजीओ कहा जाता है। इन प्रचारक समूहों का लक्ष्य अपने स्वयं के सदस्यों के अलावा अन्य समूहों की भी सहायता करना होता है। उदाहरण के लिए सेव the whale, whale को बचाने के लिए एक संगठन है। कुछ संगठन वर्गीय एवं प्रचारक समूह यानी सेक्शनल और प्रमोशनल दोनों प्रकार के होते हैं। जैसे अमेरिकन श्वेत लोगों के समर्थन में National Association for the Advancement of Coloured People समूह काम करता है या संगठन भेदभाव का विरोध करता है, साथ ही श्वेत लोगों के लिए रोजगार के अवसरों को बढ़ाने के लिए भी पैरवी करता है। सामाजिक नाव सामाजिक न्याय और नस्ली भेदभाव दोनों मुद्दों से संबंधित है। फिर अंदरूनी या बाहरी समूह, इनसाइडर या आउटसाइडर ग्रुप। तो अंदरूनी समूह या इनसाइडर ग्रुप सरकारी निकायों पर नियमित परामर्श या प्रतिनिधित्व के माध्यम से सरकार तक नियमित विशेषाधिकार प्राप्त और संस्थागत पहुंच का लाभ उठाते हैं। यह व्यापार समूहों और ट्रेड यूनियनों जैसे प्रमुख आर्थिक हितों की क्षमता को दर्शाते हैं। यदि सरकार द्वारा इनके विचारों की उपेक्षा की जाती है तो ये तीव्र विरोध करते हैं। बाहरी समूह यानी आउटसाइडर ग्रुप से या तो सरकार द्वारा परामर्श नहीं किया जाता या केवल अनियमित रूप से परामर्श किया जाता है और सामान्यतः ये वरिष्ठ स्तर तक, सीनियर लेवल तक पहुंच नहीं रखते हैं। सरकार तक औपचारिक पहुंच की कमी के कारण इन समूहों की नीति प्रक्रिया तक पहुंच नहीं होती।
तो विचारक आमंड, आमंड ये चार प्रकार के Pressure Group बताते हैं, institutional, associational, non associational and anomic. फिर जीन ब्लांडेल ये दो प्रकार के बताते हैं, कम्युनल यानी सांप्रदायिक और सामुदायिक यानी एसोसिएशनल। पीटर ऑडिगार्ड ये सेक्शनल और कॉज दो प्रकार के एक प्रकार से Group या Pressure Group बताते हैं, सेक्शनल और cause. Peter Odegard, sectional and guard. Jean Blondel की कम्युनल और एसोसिएशनल। तो आभासी या कृत्रिम दबाव समूह का विचार मोरिस डुबार्जर ने दिया। आभासी या कृत्रिम दबाव समूह आर्टिफिशियल और एक प्रकार से वर्चुअल Pressure Group का कॉन्सेप्ट किसने दिया है? मॉरिस डुबार्जर ने दिया है। बुक एक महत्वपूर्ण बुक है एच जिगलर की। एच जिगलर की बुक का क्या नाम है? Interest group in American society. Interest group in American society. अब गेब्रियल आलमंड के बारे में पढ़ते हैं, गेब्रियल आमंड के बारे में। तो गेब्रियल आमंड का प्रसिद्ध चौमुखा वर्गीकरण है। इंस्टीट्यूशनल Group ये चार प्रकार के Group बताते हैं, इंस्टीट्यूशनल, एसोसिएशनल, नॉन एसोसिएशनल और एनॉमिक। पहला है इंस्टीट्यूशनल, संस्थानिक। तो ये सरकार और संस्थाओं के अंदर होते हैं, औपचारिक होते हैं, निर्णय प्रक्रिया में सीधा हस्तक्षेप करता है। कांग्रेस का संसदीय समूह, कार्यकारिणी, आईएएस के गुट, नौकरशाही व सैन्य गुट इसके उदाहरण हो सकते हैं। लोकतंत्र की बजाय अधिनायकवाद में ज़्यादा प्रभावी होते हैं। नेक्स्ट है एसोसिएशनल यानी संघात्मक या सहचर्यात्मक। तो इनका औपचारिक संगठन, ऑफिस, कर्मचारी, संविधान सब होता है। पूरे विश्व में यही शक्तिशाली हैं, विकसित देशों में ज़्यादा होते हैं। फॉर एग्जाम्पल या व्यावसायिक जो समूह है जैसे फिक्की हो गया है ना, फिर औद्योगिक संघ हो गए, मजदूर संघ हो गए, C I T U, I N T U K और ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन, ये एक प्रकार से। फिर महिला संगठन, ये सब क्या है? एसोसिएशनल ग्रुप्स के उदाहरण हैं। फिर नॉन एसोसिएशनल गैर सहचर्यात्मक या सांप्रदायिक, तो ये औपचारिक एवं अनौपचारिक दोनों प्रकार के हो सकते हैं। ये धर्म, जाति, किंसीपात के आधार पर निर्मित होते हैं। विकासशील और पिछड़े देशों में ज़्यादा प्रभावी होते हैं। उनके लिए बिश्नोई महासभा, क्षत्रिय महासभा, गांधीवादी व पर्यावरणीय संगठन, आरएसएस इसका बहुत अच्छा उदाहरण हो सकता है। इटली व आयरलैंड में ज़्यादा, जो अपनी उग्र नीतियों के कारण यदा कदा सामाजिक व राजनीतिक दबाव पैदा करते हैं। एनॉमिक ये पदार्थ यानी हिंसक होते हैं, अप्रतिमानित होते हैं और प्रदर्शनात्मक होते हैं। ये ये औपचारिक होते हैं, अविश्वसनीय होते हैं, अचानक हिंसक कार्यवाही करते हैं। व्यवहार का पूर्ण आकलन नहीं यानी उपद्रवी और हिंसक होते हैं और चमत्कारिक विरोध कई प्रकार से करते हैं, एकाएक उठ जाते हैं। छात्रों के समूह हो गए, उग्रवादी गुट हो गए, जैसे बब्बर खालसा, उल्फा, एलटीटी, ये सब एनॉमिक Pressure Group के उदाहरण हैं। फिर जीन ब्लॉन्डेल एक प्रकार से दो प्रकार के वर्गीकरण करते हैं तो एक तो कम्युनल Pressure Group हो गया, दूसरे एसोसिएशनल। तो कम्युनल में भाषा, जाति, धर्म के आधार पर ये संगठित होते हैं। सदस्यता इनकी बल्कि जो मेंबरशिप होती है जन्म के आधार पर, और पैटर्न रिलेशनशिप होती है, प्रतिमानित संबंध होते हैं इसमें, और अनैच्छिक संबंध या अनिवार्य संबंध इनवॉलेंट्री रिलेशनशिप होती है, और स्थायी संबंध होते हैं, परमानेंट रिलेशनशिप। फिर एसोसिएशनल, तो एसोसिएशनल में दो हो सकते हैं, एक तो संरचनात्मक, संरक्षणात्मक एंड प्रोटेक्टिव, इसमें हित रक्षण केवल अपने सदस्यों का करते हैं, जैसे कार्मिक संगठन, व्यावसायिक संगठन हो गए। इसमें जो मेंबरशिप होती है उद्देश्य पर आधारित होती है, ये ऐच्छिक संबंध होते हैं और विशिष्ट उद्देश्य इनका होता है। फिर उत्थानात्मक यानी प्रोग्रेसिव टाइप के ये होते हैं, तो इनका उद्देश्य सार्वजनिक कल्याण व उत्थान, गांधीवादी और पर्यावरणीय जो संगठन है ये इसका उदाहरण हो सकते हैं। जेन ब्लॉडन के अनुसार एसोसिएशनल Pressure Group के लक्षण हैं उद्देश्य आधारित संबंध, ऐच्छिक संबंध या औपचारिक संगठन। फिर पीटर ऑडिगार्ड, तो ये दो प्रकार के Pressure Group बताते हैं, एक तो सेक्शनल, ये स्थायी होते हैं, उदाहरण के लिए व्यावसायिक संगठन, औद्योगिक संगठन, मजदूर संघ, सिर्फ अपने सेक्शन का ये कल्याण कर पाते हैं। कॉज, तो ये स्थायी होते हैं, एक ही हित की रक्षा हेतु गठित होते हैं, उदाहरण के लिए माइनर बनाओ, सड़क बनाओ संगठन। फिर मांग और पूरी समूह, पूरा समूह खत्म हो जाता है, अगर मांग पूरी हो गई तो पूरा समूह का समूह इसमें खत्म हो जाता है। तो हमने है समूह राजनीति के model, models of group politics. तो इसके बेसिकली तीन मॉडल हो सकते हैं। पहला है प्लूरलिस्ट मॉडल, दूसरा है निगमवादी मॉडल या कारपोरेटिस्ट मॉडल, और तीसरा है न्यू right मॉडल, नव दक्षिणपंथी मॉडल। तो बहुलवादी मॉडल को देखते हैं तो एकलवादी संप्रभुता के विरुद्ध इसका विकास 1920 के बाद हुआ। यह मॉडल शक्ति को विभिन्न प्रतियोगी समूहों में विभाजित मानता है। इसके मुख्य विचारक है आर्थर बेंटले, डेविड ट्रूमैन और अर्ल लेथम। तो आर्थर बेंटले की पुस्तक हमने देखा था, क्या थी? द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट 1909 में आती है। फिर डेविड ट्रूमैन की पुस्तक, इनकी पुस्तक का क्या नाम है? The governmental process. Earl Latham भी हैं, महत्वपूर्ण थिंकर हैं। फिर नव बहुलवादियों में रॉबर्ट डायल हैं, चार्ल्स लिंडब्लाम हैं और जे के गालब्रेथ हैं। नव बहुलवादी शक्ति को व्यापारिक संघों की ओर झुका हुआ मानते हैं। नेक्स्ट है कारपोरेटिस्ट मॉडल या एक प्रकार से निगमवादी मॉडल। तो यह मॉडल बहुलवादी मॉडल की तरह शक्ति को सभी समूहों में बराबर बंटी हुई नहीं मानता, बल्कि व्यावसायिक संघों का शक्ति और सत्ता पर ज़्यादा प्रभुत्व मानता है। निगमवाद मुख्यतः आर्थिक और कार्यात्मक यानी इकोनॉमिकल, इकोनॉमिक या फंक्शनल समूहों को नीति निर्माण में ज़्यादा शक्ति मानता है। निगमवाद त्रिपक्षीयवाद पर आधारित है।
ट्राइपार्टिज्म यानी सरकार प्लस व्यवसायी प्लस ट्रेड यूनियन, सरकार प्लस व्यवसायी प्लस ट्रेड यूनियन, या मजदूरों व व्यवसायियों के समूहों को केंद्रीय स्थान देता है। अब न्यू right मॉडल, नव दक्षिणपंथी मॉडल, तो यह सामाजिक और सामूहिक समूहों का विरोधी होता है। सामाजिक और सामुदायिक जो समूह होते हैं उनका ये विरोधी होता है। दूसरा, यह व्यक्तिवाद, बाजारवाद व मिनिमल स्टेट का समर्थक है। यह व्यक्ति को समूह का सदस्य बनाने की बजाय फ्री राइडर बनने की सलाह देते हैं। यह निगमवाद के खिलाफ है। थेचरवाद व रीगनवाद इसी के रूप हैं। इसके समर्थक हैं हेयक, नॉजिक और मिल्टन फ्रीडमैन। तो बहुलवाद को एक प्रकार से अच्छे से पढ़ते हैं। तो बहुलवादी सिद्धांत समूह राजनीति की सबसे सकारात्मक छवि पेश करते हैं। ये सरकार से व्यक्ति की रक्षा करने और लोकतांत्रिक जवाबदेही को बढ़ावा देने के लिए समूहों की क्षमता पर बल देते हैं। बहुलवाद का मुख्य विषय यह है कि राजनीतिक शक्ति खंडित और व्यापक रूप से बिखरी हुई है। सौदेबाजी और बातचीत की एक जटिल प्रक्रिया के माध्यम से निर्णय लिए जाते हैं तथा यह सुनिश्चित किया जाता है कि बहुल हितों को ध्यान में रखा जाए। द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट 1908 में पुस्तक में आर्थर बेंटले द्वारा एक बहुलवादी समूह सिद्धांत विकसित करना सबसे शुरुआती एवं सबसे महत्वपूर्ण प्रयासों में से एक था। आर्थर बेंटले का जोर उनके प्रसिद्ध युक्ति में अभिव्यक्त होता है। जब समूहों को पर्याप्त रूप में वर्णन कर दिया जाता है तो उनमें सब कुछ आ जाता है। When groups are adequately stated everything is stated there या स्टेट। डेविड ट्रूमैन की पुस्तक द गवर्नमेंटल प्रोसेस उन्नीस सौ इक्यावन में आती है को सामान्यतः इस परंपरा को जारी रखने के लिए जाना जाता है। भले ही डेविड ट्रूमैन के निष्कर्ष अमेरिकी राजनीतिक प्रक्रिया यूएस पॉलिटिकल प्रोसेस पर अधिक संकीर्ण रूप से केंद्रित थे, पर फिर भी महत्वपूर्ण थे। 1950 और 60 के दशक की शुरुआत में व्यवहारवाद के प्रसार से समूहों को हित अभिव्यक्ति के एजेंट के रूप में वर्णित किया गया। उदाहरण के लिए डेविड ईस्टन के व्यवस्था उपागम Systems_Approach में हित समूहों इंटरेस्ट ग्रुप को गेट कीपर्स व बाउंड्री वॉल्स के रूप में दर्शाया गया। इसको डेविड ईस्टन के जो व्यवस्था सिद्धांत है, Systems_Approach है, वहाँ पर इंटरेस्ट ग्रुप को गेट कीपर्स व बाउंड्री वॉल्स के रूप में दर्शाया गया। रॉबर्ट डाहल व नेल्सन पुलस्बी उन्नीस सौ तिरसठ में आते हैं। जैसे विश्लेषकों द्वारा किए गए सामुदायिक शक्ति अध्ययनों में बहुलतावादी दावे के लिए अनुभवजन्य समर्थन पाने का दावा किया गया कि कोई भी स्थानीय अभिजात वर्ग सामूहिक निर्णय लेने में हावी नहीं हो सकता। फिर रॉबर्ट डाहल उन्नीस सौ पंद्रह से दो हज़ार चौदह तक इनका टाइम पीरियड रहता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में राजनीतिक वैज्ञानिक राजनीतिक वैज्ञानिक रॉबर्ट डाहल वर्ष 2016 में येल विश्वविद्यालय में राजनीतिक प्रोफेसर के वर्ष 1916 होगा, आई थिंक 1916 नहीं होगा, ये तो गलत है।
तो बेसिकली ये याद रखिएगा कि ये एल विश्वविद्यालय में राजनीतिक विज्ञान के प्रोफेसर नियुक्त किए गए थे। ये सन तो गलत है। वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में डाहल ने शास्त्रीय लोकतंत्र से आधुनिक समाजों को अलग करने के लिए चार्ल्स लिंडब्लॉम की के साथ मिलकर पोलियार्की बहुल शासन, यानी कई लोगों का शासन शब्द गढ़ा, पोलियार्की गढ़ा। और इसके साथ कौन थे रॉबर्ट डाहल के साथ? उनके साथ थे चार्ल्स लिंडब्लॉम। डाहल के प्रारंभिक लेखन में प्रत्यक्षवादी और व्यवहारवादी सिद्धांतों का प्रभाव दिखाई देता है। 1950 व 60 के दशक की शुरुआत में डाहल ने पारंपरिक बहुलवाद को विकसित करने में योगदान दिया, लेकिन 1960 के दशक के अंतिम वर्षों में लिंडब्लॉम और गालब्रेथ के साथ मिलकर, तो 1960 के अंतिम वर्षों में लिंडब्लॉम और गालब्रेथ के साथ मिलकर उदारवाद के नव बहुलवादी नियो प्लूरलिज्म के एक अमूलवादी स्वरूप का विकास किया, जिसमें उन्होंने प्रमुख पूंजीवादी निगमों की बढ़ती शक्ति पर चिंता व्यक्त की। डाहल की प्रमुख कृतियां हैं a preface to democratic theory 1956 में आती है, हू गवर्न्स 1961 में, the dilemma of pluralist democracy उन्नीस सौ बयासी में पुस्तक आती है। राजनीतिक शक्ति इस तरह खंडित है कि कोई भी समूह या हित समूह लंबी अवधि के लिए प्रभुत्व हासिल नहीं कर सकता। जैसा कि रॉबर्ट डाहल ने लिखा है कि आबादी के सभी सक्रिय और वैध समूह निर्णय लेने की प्रक्रिया के किसी महत्वपूर्ण चरण में खुद को व्यक्त कर सकते हैं। काउंटरवेलिंग पावर यानी प्रति संतुलनकारी शक्तियां, शक्तियों का विकल्प विचार जे के गालब्रेथ के प्रारंभिक लेखन में विकसित हुआ। उनके अनुसार प्रतिस्पर्धी समूहों के बीच एक गतिविधि, उनके अनुसार प्रतिस्पर्धी समूहों के बीच एक गतिशील संतुलन स्वाभाविक रूप से उभरता है। समूह राजनीति के इस अत्यधिक आशावादी दृष्टिकोण की एलिटिस्ट और मार्क्सवादियों ने आलोचना की। एलिटिस्ट थ्योरिस्ट शक्ति अभिजात वर्ग यानी पावर एलिट के अस्तित्व की ओर ध्यान आकर्षित करते हैं, जिसमें व्यापारिक नियमों के प्रमुख राजनीतिक नेता और सैन्य प्रमुख शामिल होते हैं। सी right मिल्स ने अमेरिकी राजनीति की निर्णय प्रणाली में इनका महत्वपूर्ण योगदान माना। राल्फ मिलीबैंड 2009 जैसे नव मार्क्सवादियों के लिए यह व्यापार और श्रमिक समूहों के बीच असमान प्रतिस्पर्धा में परिलक्षित होता है। हर्टज के अनुसार पूंजी की बढ़ती गतिशीलता और एक मुक्त व्यापार अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली के परिणाम स्वरूप सरकार का कारपोरेट अधिग्रहण, कारपोरेट टेकओवर हुआ है। माने कि जो कारपोरेट्स हैं या बड़े बड़े जो कंपनीज हैं, एमएनसीज हैं, उन्होंने सरकार को एक प्रकार से अधिग्रहित कर लिया है, उनको टेक ओवर कर लिया। सरकारें उन्हीं की बात मानने के लिए विवश रहती। इस प्रकार की आलोचना होने पर बहुलवाद का एक अधिक आलोचनात्मक या योग्य रूप नव बहुलवाद उभरा। नव बहुलवाद चार्ल्स लिंडब्लॉम की पुस्तक पॉलिटिक्स एंड मार्केट्स 1980 में, पॉलिटिक्स एंड तो नवबहुलवादी चार्ल्स लिंडब्लॉम की पुस्तक, चार्ल्स लिंडब्लॉम की पुस्तक पॉलिटिक्स एंड मार्केट 1980 में सबसे स्पष्ट रूप से सामने आया। लिंडब्लॉम ने विशेषाधिकार प्राप्त स्थिति को उजागर किया और कहा कि व्यापार समूह पश्चिमी बहुलवाद में आनंद लेते हैं। व्यापार समूह। निगमवाद या कारपोरेटिस्ट मॉडल कारपोरेटिस्ट मॉडल निगमवाद इसे कहा जाता है, इसे कारपोरेटिस्ट मॉडल भी कहा जाता है। तो निगमवाद के तहत सरकार सार्वजनिक नीति निर्माण व क्रियान्वयन में मजदूरों, उद्योगपतियों आदि के समूहों से परामर्श करती है और सहायता लेती है। तो कारपोरेटिज्म, निगमवाद, व्यापक अर्थों में निगमवाद सरकार की प्रक्रियाओं में संगठित हितों को शामिल करने का एक साधन। निगमवाद के दो रूप हैं, एक अथॉरिटेरियन कारपोरेटिज्म, अधिनायकवादी निगमवाद, तो इसे राज्य निगमवाद भी कहा जाता है। यह ऐसी विचारधारा या आर्थिक रूप है जो इटली के फांसीवाद से निकटता रखता है। यहाँ पूंजीपतियों के हितों को पूरा करने के लिए मजदूरों की ट्रेड यूनियन को दबाया जाता है। ये है अथॉरिटेरियन कारपोरेटिज्म। दूसरा है लिबरल कारपोरेटिज्म, यानी कि उदार निगमवाद, इसे सामाजिक निगमवाद या नव निगमवाद भी कहा जाता है। यह नीति निर्माण प्रक्रिया के लिए संगठित हितों को विशेषाधिकार प्राप्त विशेषाधिकार प्राप्त और संस्थागत पहुंच प्रदान करने के लिए परिपक्व उदार लोकतंत्रों में पाई जाने वाली प्रवृत्ति है। बहुलवादी मॉडल के विपरीत निगमवादी हित समूहों को हायरार्की रूप में संगठित व उन नेताओं के प्रभुत्व के रूप में चित्रित करता है जो सीधे सदस्यों के प्रति जवाबदेह नहीं। नव दक्षिण पंथ, न्यू right मॉडल। तो हित समूहों के प्रति नव दक्षिण पंथ की शत्रुता वैचारिक रूप से उस व्यक्तिवाद से ली गई है जो नव उदारवादी अर्थशास्त्र के केंद्र में है। नव दक्षिण पंथ में सभी प्रकार के सामाजिक समूहों और सामाजिक निकायों को संदेह की दृष्टि से देखा जाता है। यह व्यक्तिगत आत्मनिर्भरता और उद्यमशीलता से संचालित बाजार व्यवस्था को वरीयता देता है। न्यू right में कारपोरेटिज्म, बढ़ते सार्वजनिक खर्च और बड़ी सरकार, बिग साइज गवर्नमेंट से संबंधित समस्याओं के बीच कथित संबंध के बारे में विशेष चिंता व्यक्त की जाती है। न्यू right एंटी कारपोरेटिज्म और पब्लिक चॉइस थ्योरी से प्रभावित हुआ। विशेष रूप से मैनकर ओल्सन की पुस्तक, मैनकर ओल्सन की पुस्तक the logic of collective action colon public goods and theory of groups उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी व्याख्या की गई। मैनकर ओल्सन ने तर्क दिया कि लोग लोकहित या सार्वजनिक हित, कॉमन गुड को सुरक्षित करने के लिए हित समूहों में शामिल होते हैं। सार्वजनिक पसंद सिद्धांत, पब्लिक चॉइस थ्योरी, तार्किक पसंद चयन सिद्धांत का एक उप क्षेत्र है, सब फील्ड है। सार्वजनिक चयन सिद्धांत का सार्वजनिक चरित्र तथा कथित सार्वजनिक हित पब्लिक गुड के प्रावधान से संबंधित है। यह हित पूर्ति बाजार के बजाय सरकार द्वारा की जाती है क्योंकि उनके लाभ को उन व्यक्तियों हेतु नहीं रोका जा सकता है जो योग्य नहीं है, योगदान नहीं करते हैं, जैसे स्वच्छ हवा की व्यवस्था।
यह व्यक्तियों के लिए फ्री राइडर बनने के लिए अवसर पैदा करता है, जिसमें वे समूह सदस्यता के लिए आवश्यक विभिन्न लागतों के बिना भी लाभ प्राप्त कर सकते हैं। मैनकर ऑल्सन के ने बाद में अपनी पुस्तक the rise and decline of nation उन्नीस सौ चौरासी में इस विश्लेषण को और अधिक विकसित किया। इसमें विशेष राज्यों की समृद्धि या आर्थिक विफलता के प्रमुख निर्धारक के रूप में देखते हुए इस समूह गतिविधि की कड़ी आलोचना की गई। उदाहरण के लिए यूके और ऑस्ट्रेलिया को संस्थागत काठिन्य यानी इंस्टीट्यूशनल स्क्लेरोसिस से पीड़ित रूप में देखा गया। यह हित समूहों के मजबूत नेटवर्क के उभरने के फलस्वरूप हुआ, जहां पर ट्रेड यूनियनों, व्यापारिक संगठनों और व्यापारिक और पेशेवर संघों के संगठन हित हावी थे। इनका अधिक स्पष्ट प्रदर्शन 1980 के दशक के बाद में कारपोरेटिज्म के खिलाफ प्रतिक्रिया थी। इनकी अगुवाई उसे में रीगन और ब्रिटेन में थैचर ने की थी। विभिन्न राजनीतिक व्यवस्थाओं में दबाव समूह की भूमिका, तो लोकतांत्रिक में ज़्यादा, सर्वाधिकारवादी में कम होती है भूमिका। अध्यक्षतात्मक व्यवस्था यूएसए में, तो जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम है यूएसए में, पूरे विश्व में समूहों का प्रभाव सबसे ज़्यादा इसी देश में है। लॉबिंग का प्रयोग भी सर्वाधिक यहीं होता है। यहाँ समूह pork barrel, log rolling, filibustering, lobbying का प्रयोग करते हैं। कारण, राजनीतिक दलों का अपने प्रतिनिधियों और सदस्यों पर कठोर नियंत्रण नहीं, अतः पार्टी नेताओं पार्टी नेताओं की तांगे तिजोरियों में, तिजोरियों की चाबी धनवान समूहों के हाथों में रहती है। तो पार्टी नेताओं की टांगे तिजोरियों में और तिजोरियों की चाबी धनवान समूहों के हाथों में रहती है। वुड्रो वुड्रो विल्सन कांग्रेस की इच्छाएं मूलतः गुटों की इच्छाएं हैं, ऐसा बोलते हैं। वुड्रो विल्सन के अनुसार यूएसए की सरकार ऐसा शिशु है जो हित समूहों की देखरेख में चलता है, इसलिए राष्ट्रपति आइजनहावर यूएसए को सैन्य औद्योगिक संकुल कहते हैं। फिर लौह त्रिकोण, आयरन ट्रायंगल, तो यूएसए में नीति निर्माण नीति निर्णयन में कांग्रेस की विधायी समितियों, हित समूहों व पेशेवर लॉबिस्ट में घनिष्ठ संबंध पाया जाता है। यह लौह त्रिकोण। विधि समितियां जो लेजिस्लेटिव कमेटीज होती हैं, दूसरा इंटरेस्ट ग्रुप्स और तीसरा पेशेवर लॉबिस्ट में जो प्रोफेशनल लॉबिस्ट होते हैं उनमें एक प्रकार से घनिष्ठ संबंध पाया जाता है। यही है आयरन ट्रायंगल। संसदीय प्रणाली, तो यहाँ कठोर दलीय नियंत्रण व व्हिप की वजह से लॉबिंग कम प्रभावी होती है। विकसित देश यहाँ एसोसिएशनल समूह ज़्यादा होते हैं, उदाहरण के लिए औद्योगिक समूह, व्यवसायियों के समूह। विकासशील देश यहाँ समूहों का विकास प्रारंभिक अवस्था में है। यहाँ नॉन एसोसिएशनल यानी जाति, धार्मिक, सांप्रदायिक समूह ज़्यादा होते हैं। फ्रांस व इटली, तो यहाँ क्राइसिस सिस्टम विद्यमान है, क्राइसिस सिस्टम फ्रांस व इटली।
तो यहाँ दबाव समूह राजनीतिक दलों को नियंत्रित करते हैं। दल व समूह आपस में जुड़े होते हैं भारत की तरह, पर ब्रिटेन में ऐसा नहीं। फ्रांस व इटली में दबाव समूह वर्गीय हितों को राष्ट्रीय हितों के से ऊपर रख संकट पैदा कर देते हैं। तो फ्रांस व इटली में दबाव समूह वर्गीय हितों को राष्ट्रीय हित से ऊपर रखकर संकट पैदा कर देते हैं। तो हमने देखा है कि फ्रांस वगैरह में जब क्रांतियाँ होती हैं तो फिर रोटी या प्याज के लिए भी इतनी बड़ी क्रांतियाँ हो जाती हैं कि फिर लगता है कि पूरा देश ही सर पे उठा लेंगे वो लोग। तो उनकी प्रवृत्ति ऐसी। समूह के निर्माण व कार्यों को प्रभावित करने वाले तत्व तो पहला है पॉलिटिकल कल्चर, राजनीतिक संस्कृति। तानाशाही व सर्वाधिकारवादी देशों में दबाव समूहों का प्रभाव कम होता है। उदार बहुलवादी देशों में इन्हें सकारात्मक माना जाता है। वैसे की राजनीतिक संस्कृति समूहों के प्रति सकारात्मक है, जबकि फ्रांस की जैकोबियन संस्कृति तथा प्रत्यक्ष कार्रवाई डायरेक्ट एक्शन की परंपरा समूहों को प्रोत्साहित नहीं करती। फिर इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर, संस्थागत संरचना, तो एकात्मक केंद्रीकृत व संस्थात्मक शासन प्रणाली में समूह कम प्रभावी होते हैं। तो एकात्मक केंद्रीकृत व संस्थात्मक शासन प्रणाली में समूह कम प्रभावी होते हैं होते हैं। उदाहरण के लिए यूके में प्रभाव कम है। विकेंद्रीकृत शक्तियों के पृथक्करण वाली व संघीय व्यवस्था में इनका प्रभाव ज़्यादा होता है, जैसे कि यूएसए। फिर नेचर ऑफ पार्टी सिस्टम, दलीय प्रणाली की प्रवृत्ति। तो एकल पार्टी एकल पार्टी प्रभुत्व वाली दलीय प्रणाली में इनका प्रभाव कम होता है, बहुदलीय व्यवस्था में ज़्यादा प्रभावी होते हैं। फिर होते हैं सार्वजनिक नीति की प्रकृति व शैली, nature and style of public policy भी एक प्रकार से समूह के निर्माण व कार्यों को प्रभावित करती है। तो जहाँ नीति निर्माण व्यवस्था ज़्यादा खुली, सहभागी और विकेंद्रीकृत होती है, वहाँ दबाव समूह ज़्यादा प्रभावशाली होते हैं। उदाहरण के लिए स्वीडन, जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया। जहाँ नीति निर्माण व्यवस्था केंद्रीकृत होती है, वहाँ ये कम प्रभावी होते हैं। सार्वजनिक नीति में सार्वजनिक नीति में बदलाव समूह गतिविधि के स्तर पर उतार चढ़ाव लाता है। स्वीडिश प्रणाली इसका उत्कृष्ट उदाहरण है। इस समूह प्रत्येक स्तर पर स्वीडिश राजनीतिक प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। ऑस्ट्रेलियाई चैम्बर प्रणाली में ऑस्ट्रेलियाई चैम्बर प्रणाली में कारपोरेट प्रतिनिधित्व का एक समान पैटर्न विकसित हुआ है, जो वाणिज्य, कृषि और श्रम जैसे प्रमुख हितों के लिए वैधानिक प्रतिनिधित्व करता है। जर्मनी में नीति निर्धारण में German employer association, industry association और ट्रेड यूनियन बहुत नज़दीकी से जुड़े हुए हैं। इस व्यवस्था को वहाँ पॉलियार्किक एलिटिज्म, बहुपक्षीय अभिजातवाद कहा जाता है, पॉलियार्किक एलिटिज्म। भारत में दबाव समूह, तो यहाँ नॉन एसोसिएशनल धार्मिक व जाति ज़्यादा है। तो भारत में एक प्रकार से नॉन एसोसिएशनल है, यानी धार्मिक व ज़्यादा, धार्मिक व जाति समूह ज़्यादा है, Pressure Group ज़्यादा है। इंडिया में दबाव समूह का अध्ययन तो माइनर वीनर की पुस्तक है, Pressure groups in India, Minor Wiener की पुस्तक है Pressure Groups इन इंडिया। अन्य पुस्तक है politics of air scarcity, politics of air scarcity, अभाव की राजनीति, और party politics in India colon the development of multi party system. तीन पुस्तक है माइनर वीनर की, याद रखिएगा। सबसे जो महत्वपूर्ण पुस्तक है वो पॉलिटिक्स ऑफ स्कैरसिटी है, अभाव की राजनीति।
फिर है Pressure Groups in India और एक है party politics in India, the development of multi party system. Morris Jones की पुस्तक है the government and the politics in India, the government and the politics in India. यदि भारतीय राजनीतिक व्यवस्था को समझना है तो गैर सरकारी व अज्ञात एनॉमिक संगठनों का अध्ययन जरूरी है। और रॉबर्ट काचनिक, ये इनकी पुस्तक है business and politics. Robert Kachnic की पुस्तक क्या है? Business and politics. इन्होंने भारतीय व्यावसायिक संगठनों का अध्ययन किया। चलिए दोस्तों, यहाँ से हमारा ये प्रेशर ग्रुप का चैप्टर समाप्त होता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करें। तो मिलते हैं अगले चैप्टर में, तब तक के लिए good bye, thank you, thank you very much for discussion.